नमस्कार, मैं सुपर स्लिशियस आज आपके साथ शेयर करना जा रही हूँ Dogra festival. Dogra cuisine culture and craft festival 26 और 27 दिसंबर को KALA KENDRA JAMMU में टूरिज़्म डिपार्टमेंट की तरफ से लगाया गया। बहुत खूबसूरत फेस्टिवल था ये और मुझे जाने का मौका मिला। JAMMU के क्राफ्ट्स देखने का मौका मिला। बहुत सुंदर कलाकृतियाँ थी। ये का वुड कार्विंग थी। ये महाराजा गुलाब सिंह की पेंटिंग है। इसे मिनिएचर पेंटिंग है ये। और ये देखो इसमें स्टोन्स लगा के पॉलिशिंग करके ब्यूटीफुली पिक्चराइज है ये महाकाली जी की। और इसके अलावा ये केन का बहुत अच्छे शो के पीसेस थे। कुछ किचन के स्टेपलर्स भी थे और कुछ वॉल हैंगिंग्स भी देखने को मिले मुझे, कॉम्स थे। सब कुछ बहुत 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 अच्छा था। बहुत अच्छा लगा मुझे। ये है बसोली पेंटिंग्स जो थ्री थाउजेंड ऑनवर्ड्स थी। और बात करने पे मुझे पता चला वहाँ जो एक्सपर्ट आई हुई थी बसोली पेंटिंग की, उन्होंने बताया कि ये स्टोन्स को ग्राइंड करके इनके कलर्स बनाए जाते हैं और इनके ब्रश जो हैं वो गिलहरी के बालों से बनाए जाते हैं और बहुत बारीक काम है। मिनिएचर पेंटिंग्स सच में ही बनाना बहुत मुश्किल काम है। छोटे छोटे फीचर्स का ध्यान रखा जाता है, छोटे छोटे करैक्टर्स का ध्यान रखा जाता है। तो बहुत ही ब्यूटीफुल पिक्चर्स थे और सामने दिखता है कि इसमें कितना हार्ड वर्क लगा होगा। ये पिक्चर मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आई। बहुत सुंदर पिक्चर थी, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। इसके अलावा वहाँ ये सबसे अच्छा मुझे ये लगा पश्मीना बसोली की ये लेडी हैं जो पश्मीना गोट की जो रुई है वो निकाल के वहाँ पहले कॉम करके उसे क्लीन कर रही थी और फिर उसके बाद चरखा में थ्रेड बना रही हैं ये। और ये पूरी पिक्चर उनकी थी, मैंने कवर की जो चरखा के साथ किस तरह से धागा बनाया जाता है और फिर बाद में इन इससे ही शॉल, पश्मीना शॉल्स बनाए जाते हैं। ये देखिए बसोली का है और ये रुट राड़े बनाए थे उन्होंने। और जब मैं वहाँ पहुँची तो सब पूछ रहे थे ये क्या बनाया, ये क्या बनाया, तो मुझे पता था तो मैंने वहाँ कुछ कलर्स पड़े थे, मैंने उठा के वहाँ रुट राड़े नीचे लिख दिया। ये नीचे लिखा हुआ मेरी, मैंने लिखा है। ये सब नेचुरल कलर से बनाए गए हैं, जैसे हल्दी या गुलाब की पंखुड़ियों से आटा लेके, जो भी किचन में सामान होता है या नेचुरली कलर्स बनते हैं पत्तों से, फूलों से, उन सबसे बनाया गया है। और ये सावन का फेस्टिवल है। और ये थे खादी कॉस्ट्यूम में डोगरे कलाकार, जो जिन्होंने बाद में अपना नृत्य प्रस्तुत किया, बहुत सुंदर नृत्य, खुद डांस भी किया गया वहाँ पे। खाने के बहुत अच्छे स्टॉल्स लगे थे, जो मैं बाद में अलग से आपसे शेयर करूँगी फूड के बारे में। और इस टाइम ये मैं हूँ, पोज कर रही हूँ। और ये नृत्य के लिए तैयार थे, वेलकम करने के लिए चीफ गेस्ट के लिए। और ये बड़े ही सुंदर हमारी KALA KENDRA JAMMU की बिल्डिंग। और ये है पूरा अरेंजमेंट, यहाँ से ही एंट्री थी जाने की, सैनिटाइजेशन का पूरा ध्यान रखा गया हुआ था। और ये आर्टिस्ट
वेट कर रहे हैं। और आपको जैसे पता है चीफ गेस्ट को आदत ही होती है तीन चार घंटे लेट आने की। तो ये है एंट्रेंस और ये रुट राड़े का क्लोज़अप। और जैसे मैंने आपको बताया रुट राड़े JAMMU का फेस्टिवल है। गांव में अभी इसका बहुत प्रचलन है। जो मटके का ऊपर वाला पार्ट होता है वो छतों में गाड़ देती थी लड़कियां। और ख़ासकर जब पहली यहाँ पे रिवाज़ है कि शादी के बाद का जो पहला सावन है वो लड़कियां अपने मायके में गुजारती हैं, तो वो अपनी सखियों के साथ छत पे जाके जब बातें करती थी, गीत गाया करती थी, तो वो राड़े भी लगा देती थी उसमें, मटके के उस पॉट में वो कुछ अनाज के दाने लगाती थी। और जब वो बड़े होते थे तो दरिया के किनारे जाके वो एक पिकनिक की तरह मनाया करती थी। तो बड़ा ही अच्छा फेस्टिवल है। लोग अब शहरों में भी मनाने, मना रहे हैं, इसे प्रमोट किया जा रहा है। और ये है पीछे किम्ब का पेड़। आप JAMMU का किम्ब तो आपने खाया ही होगा, तो JAMMU वाले हो तो ज़रूर ही खाया होगा और आपका फेवरेट भी होगा। लदा हुआ था किम्ब से, और मैंने कचालू वाले को कहा कि वो किम्ब वहाँ से ले, और उसने मेरे कहने पे किम्ब भी बनाया। फूड ये है उसकी किम्ब की पिक्चर। फूड का मैं दोबारा से अलग से बनाऊंगी एक वीडियो और वो आपको इसके साथ शेयर करूंगी। ये मेरे कुछ किम्ब के पेड़ के साथ कुछ पोज, क्योंकि किम्ब मेरा फेवरेट है और ज़रूर आप सबका भी फेवरेट होगा। तो मुझे बहुत अच्छा लगता है खाने में। आपको कैसा लगता है? आज के लिए ओके, बाय।